तो चलिए यहाँ पर बात करेंगे Pondicherry T10 मुकाबला जो खेला जाएगा। कल हम लोगों ने खेला था, लेस बोला था, काफ़ी लेस बोला था, क्योंकि Pondicherry T10 में एक्सपेरिमेंट और काफ़ी ज़्यादा रिस्की मुकाबला होता है। फिर भी लोगों ने अच्छा खासा विन किया और कुछ लोगों ने कुछ तक हद तक इन्वेस्ट कर ही दिया था। लेकिन फिर भी मैं यही सलाह दूंगा कि इस मुकाबले में लाइनअप के बाद जो मैं अपडेट करूंगा कि इतना इन्वेस्ट करना या फिर रिस्की है या फिर ये मुकाबला अच्छा है, तो उन्हीं के बेसिस पे खेलना। फिलहाल पहले इन्वेस्ट मत करना मेरे भाई। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे TIT versus WAR के बीच खेला जाएगा। टाइम मिला तो बुल्गारिया वर्सेस ग्रेस की जो ये T10 मुकाबला है इनको कवर करने का प्रयास किया जाएगा, तो अच्छा खासा हो सकता है। तो मेरे भाई अगर tit vs war का मुकाबला अगर यदि आप खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा फाइनल टीम लाइनअप के बाद जो देता हूँ, जो टीम से मैं खेलता हूँ, जीएल से related pitch report, batting lineup, यानी विनिंग करने का सारा जो जरिया है वो है टेलीग्राम चैनल। तो मेरे भाई ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा, जैसे कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे हो ना, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक यानी कि टच करना है। जैसे यहाँ पर टच करेंगे, ये मोर देख रहे हो ना, मोर, मोर को क्लिक करने के बाद यहाँ पर ब्लू कलर का यहाँ पर मिलेगा Teligram channel link, इसको टच करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे। या फिर चाहो तो कमेंट जो है ना, फर्स्ट कमेंट पे इनका लिंक आपको मिल जाएगा यहाँ पर टेलीग्राम चैनल का, यहाँ से भी क्लिक करके टेलीग्राम चैनल पे आप जा सकते हो। तो दोस्तों आने के बाद हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट पे जो मैंने बताया लिंक, उन्हीं के जरिए जुड़ना है और बिल्कुल यहाँ पर फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर समझना है, एक्सपेरिमेंट हो सकता है इस मुकाबले में, क्योंकि आज के बाद होने के बाद कल सेमीफाइनल, उसके बाद दूसरे दिन फाइनल खेला जाएगा, तो एक्सपेरिमेंट मुकाबला हो सकता है, रिस्की हो या फिर बहुत ज़्यादा अलग-अलग बड़े-बड़े प्लेयर ना खेले, तो तमाम चीज़ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल अपडेट के लिए रहना है, पहले इन्वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। अब यहाँ पर बात की जाए वार की टीम का, तो यहाँ पर देख सकते हो लास्ट मुकाबले का स्कोर कार्ड ज़्यादा मायने है, तो 116 रन बनाए थे 4 विकेट के नुकसान पे। प्रभु भी जबरदस्त काफ़ी अनुभवी प्लेयर, संतावन का योगदान दिया, 4 चौके 5 छक्के की मदद से। मारी मिथु की बात किया, जबरदस्त ऑलराउंडर है, कई बार 1 डाउन, कई बार 2 डाउन और कई बार ओपन भी आ जाते हैं, जो कि इस मुकाबले पे आया है। 12 पे 20 जड़ा, सिर्फ 2 छक्के। सेल्वन एम जीएल पे ट्राई करना, सुखदेव डी इन्हें भी जीएल पे ट्राई करना। गेंदबाजी देखिए इनके सारे के सारे गेंदबाज बढ़िया है। यहाँ पर देख सकते कृष्णा कुमार एस, ये इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में आए थे, 2 विकेट लेके, इनके जगह मयंक पांडे खेलेंगे तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके अलावा टी गोविंदन की बात करें, ये भी ठीक ठाक स्पिन गेंदबाजी करता है, 2 ओवर में 15 रन देकर, सॉरी 25 रन देकर 1 विकेट।
रागुल भी ज़बरदस्त गेंदबाज है, एकदम विकेट टू विकेट हिटिंग करते हैं। अगर यदि इस पर अटैक करोगे तो भैया आपको जाना पड़ेगा पवेलियन की ओर। शिवा शंकर सबसे बढ़िया फॉर्म में अगर यदि कोई गेंदबाज चल रहा है तो वो शिवा शंकर। एक ही विकेट लेंगे, लेकिन इनसे पहले ये और भी ज़बरदस्त करके आ रहे हैं। मारिमुथु दो ओवर डालेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, साथ में ओपन वन डाउन ये आएगा। तो दोस्तों यही बात की जाए टीट की टीम की, तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हो टीट यहाँ पर टीम है 114 रन छः विकेट के नुकसान पे। मणिकंदन ने जिस तरह से अटैकिंग बल्लेबाजी करते भैया यार सामने वाले टीम पे गेंदबाज भी बढ़िया है, क्या ये चल पड़ेंगे या फिर गेंदबाज इन्हें चलता करेंगे, एक बड़ा नोक यहाँ पर देखने को मिल सकता। बाकी इनके अलावा भी सुरेंद्रन ये भी open one down two down आ जाता है, यानी Pondicherry T10 batting lineup किन्हीं का भी फिक्स नहीं है। गेंदबाजी देखिए मरियप्पन पे इनका रिकॉर्ड देखो, लगभग मैच में एक विकेट ही लेता है, एक विकेट से ज़्यादा जल्दी ये लेता नहीं है, लेकिन एक विकेट ले लेता है। मेगा राजन की बात किया, सीरीज में पहली बार गेंदबाजी किया, एक विकेट ले गए, फिर भी जीएल के लिए ज़्यादा ट्राई करना है। कुमारन एन जो है एक ही ओवर डालता है, एक दो विकेट हर मैच में ले जाता है, अच्छी इकोनॉमिक साथ ये गेंदबाजी करता है। जरा कोई ये नहीं बता सकता कि ये दो ओवर करता क्यों नहीं है, इसका किसी के पास जवाब नहीं है। भैया बढ़िया गेंदबाजी करता है, फिर भी ये दो ओवर करता क्यों नहीं है, ये सवाल जो है ना जवाब ही नहीं मिल रहा। भी गुप्ता लास्ट के दो तीन में से गेंदबाजी करना स्टार्ट किया, स्टार्ट किया तो विकेट भी इनको मिलना स्टार्ट हुआ, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। प्रवीण कुमार एस जीएल पे ट्राई करना, भसे किरण सुरेंद्रन की बात करें दो ओवर करना चाहिए, जबरदस्त स्पिनर है, कैप्टन वाइस के भी बारे में सोचना चाहिए, ट्राई तो करना ही है। मणिकंदन एस की बात की जाए, एक ही ओवर डाला, लेकिन साथ में इनकी बल्लेबाजी जो वो कड़क बल्लेबाजी है, गेंदबाजी ज़्यादा कड़क है नहीं, गेंदबाजी ना भी कर सकता अगर ऐसा हुआ तो। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान देना चाहिए और मुझे भी। मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखना है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल को में ज्वाइन हो तो इस कॉम्बिनेशन को सबसे पहले आपको देखना किस प्रकार है, तो कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से हर अपडेट आप तक पहुंचाता हूं, वो बहुत तेज़ी में जाएगा। दूसरा चीज़ है, कुछ जानकारी के लिए इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देने का प्रयास करता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों ये टीम आप देख सकते हो, ये टीम मैंने बनाया हूँ। कैप्टन वीसी का डर अगर यदि कोई सता रहा है तो वो है भैया एस मणिकंदन। अब इन तीन में से कैप्टन वीसी आपको दो चॉइस करना है, जो कि थोड़ा सा मुश्किल सा काम नज़र आता है। अब यही बात की जाए कि कौन-कौन सा ऐसा प्लेयर है जिनसे डर है, डर तो है भैया बहुत सारे प्लेयर से। पहला नाम यहाँ पर आता कि इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं, यहाँ पर शिवा कृष्णा कुमार जो है ना, ये लास्ट के कुछ मैच से गेंदबाजी कर रहे हैं और बढ़िया गेंदबाजी कर, इसलिए मैंने इनको पिक किया। अब चाहो तो इनके जगह किनको ले सकते हो। कहाँ गया, सिर्फ एक ओवर डालेगा, अच्छा कर जाएगा। देखो मयंक पांडे खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा, डेथ ओवर में ये डालता है, आठवां और दसवां ओवर ये हमेशा से डालता है, तो मयंक पांडे इंपॉर्टेंट रहेंगे। के एन भैया इनकी गलती क्या है समझ में नहीं आता, लेकिन ज़बरदस्त गेंदबाज है, इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो। दो ओवर किया तो सौ परसेंट है कि ये बेहतर करेगा, ज़बरदस्त स्पिन गेंदबाजी करता है। बाकी यहाँ से के प्रजापत खेलेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, डबल विकेट कीपर के साथ जाना चाहिए जिस समूह ले, कई बार ये ओपन आते, कई बार बल्लेबाजी के लिए आते ही नहीं है। बीस कुमार सुनील की बात करें, जीएल का ट्रंप कार्ड ये भी होगा, विकेट कीपिंग सेक्शन में ओपन आ रहे हैं, वन डाउन आ रहे हैं, और रिकॉर्ड ठीक ठाक है। तो दोस्तों ये सब आप अपने अनुसार देख लेना। वहाँ पर कैप्टन वीसी का तीन चॉइस है और गेंदबाजी पे यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर कि इनको पिक करूँ या फिर कृष्णा कुमार को पिक करूँ। तो फिलहाल के लिए मैं कृष्णा कुमार को पिक किया हूँ। कैप्टन वीसी मैंने ऑलराउंडर सेक्शन पे ही गया हूँ, लेकिन एस मणिकंदन बुरा ऑप्शन बिल्कुल नहीं है, हार्ड हीटर बल्लेबाज है, साथ में एक ओवर तो डाल ही रहा है। लेकिन सामने की टीम में जो बी रागुल, शिवा शंकर, ये लोग गेंदबाजी जो है ना, इन लोगों का थोड़ा अटैकिंग गेंदबाजी है, तो इन लोगों के सामने पूरा अटैक करना थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है, लेकिन वो भी बड़ा बल्लेबाज है, इसमें नो दो राय। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। कहाँ, अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तो मेरे भाई आशा करते हैं लक्ष्मी माँ, बिसरी माँ, ओल्ड भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे लोगों पर सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, इसी उम्मीद के साथ मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।